आओ हम पहले समझ लेते हैं संबोधि का मतलब क्या होता है। सम का मतलब होता है सम्यक। किसी भी शब्द के पहले सम शब्द लगा दो तो उसका महत्व और ज़्यादा बढ़ जाता है। जैसे हम बोलेंगे ज्ञान है, पर उसके पहले बोला दो सम्यक ज्ञान है। हम बोलेंगे चरित्र है, पर उससे पहले हम अगर बोल देते हैं सम्यक चरित्र है। ऐसे हम बोलेंगे दर्शन है, पर पहले हम क्या बोलेंगे? सम्यक दर्शन है। सम्यक दर्शन, सम्यक संयम, सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित्र, सम्यक तप। सम्यक जुड़ते ही उस वस्तु का महत्व हजार गुना बढ़ जाता है। ऐसे ही संबोधि है। बोध का मतलब होता है सजगता, बोध का मतलब होता है जागरूकता, बोध का मतलब होता है अंतर्दृष्टि, बोध का मतलब होता है विवेक पूर्वक जीना, बोध का मतलब होता है विपश्यना। पर जैसे ही हम सम्यक लगा देते हैं, संबोधि यानी पूर्णतया बोध के साथ जीना, पूर्णतया जागरूकता के साथ जीना, पूर्णतया विवेक और हंस दृष्टि को उपलब्ध करके जीवन को जीना। साधना के तीन ही चरण होते हैं। पहला चरण है एकांत, दूसरा चरण है मौन और तीसरा चरण है ध्यान। अगर ये तीन चरण सम्यक प्रकार से व्यक्ति के जीवन में आचरित हो रहे हैं तो समझ लो उसके जीवन में साधना का अब अभ्युदय हो गया है। भगवान श्री महावीर चाहते तो उनके भी राजमहलों में कोई एक सुनसान कक्ष उन्हें मिल सकता था जहां पर रहकर वो साधना कर सकते थे, पर उन्हें पता है साधना के लिए केवल ध्यान ही जरूरी नहीं है, साधना के लिए एकांत भी जरूरी है। और जितना जरूरी एकांत है उतना ही जरूरी व्यक्ति के लिए मौन भी है। जब ये तीनों चीजें व्यक्ति की चेतना के साथ घटित होती है, एकांत भी घटित होता है, मौन भी घटित होता है, ध्यान भी घटित होता है, तो इन तीनों का जो परिणाम आता है उसका नाम साधना है। ध्यान की विधियां दुनिया में कई तरह की हैं। कभी इसी ध्यान विधि को विपश्यना का नाम दे दिया गया, कभी इसी ध्यान की विधि को संबोधि का नाम दिया गया, कभी इसी ध्यान की विधि को प्रेक्षा का नाम दिया गया, कभी इसी ध्यान विधि को साक्षी का नाम दिया गया। नाम न्यारे न्यारे होने से, जैसे मिल्क कह दो कि दूध कह दो या और कुछ कह दो, उनका सबका परिणाम तो एक ही होता है। जैसे हम पानी कह दें, जल कह दें, वाटर कह दें, पर सब अंततः तो एक ही है। ठीक ऐसे ही ध्यान है, इसका नाम साक्षी रख दो कि विपश्यना रख दो कि दृष्टा रख दो कि प्रेक्षा रख दो कि संबोधि रख दो, नाम न्यारे न्यारे हैं। यूं समझें कि दिए अलग अलग हैं, यूं समझें कि तेल सब में अलग अलग है, यूं समझें कि बाती सब में अलग अलग हैं, पर यह समझ जरूर पा लें कि ज्योति सबकी एक है। और जब हमें यह समझ मिल गई है कि ज्योति सबकी एक है, तो क्या फर्क पड़ता है दिए अलग अलग है तो।
जब हमें ये जीवन की समझ और प्रज्ञा और बोध मिल गया है कि उजाला सबका एक जैसा होता है, तो क्या फर्क पड़ता है कि तेल कैसे है, इससे क्या फर्क पड़ता है कि वो बाती रुई की है कि मौली की है कि डोरी की है कि किसकी है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर हम दियों में उलझ गए, अगर हम बातियों में उलझ गए, अगर हम तेल में उलझ गए तो हम कुछ ना पा सकेंगे। पर अगर सुलझना है तो इन सबसे ऊपर उठना पड़ता है और आदमी को प्रकाशमयी स्वरूप, आदमी को वो दिव्य ज्ञान, आदमी को वो उजाला, आदमी को ज्योति तक पहुंचना पड़ता है। इसलिए हमारी ओर से कभी कोई आग्रह नहीं रहता है कि आप अमुक संत के पास ही जाकर ध्यान करें या यहां आकर ही ध्यान करें। हमारा यह भी आग्रह नहीं रहता है कि आप केवल हमारी ही किताबें पढ़ें। हमारा यह भी आग्रह नहीं रहता कि आप हमारे हुए बताए हुए रास्ते पर ही चलें। हम ये भी नहीं समझाते हैं कि आप हमारी बातों को सुनें, हम कहते हैं अच्छी बातों को सुनें। अब इससे क्या फर्क पड़ता है? वो अच्छी बातें ललित प्रभ महाराज बोल रहे हैं, चंद्रप्रभ महाराज बोल रहे हैं, शांति प्रिय महाराज बोल रहे हैं, या दुनिया में और जो हजारों संत हैं। मेरे भाई, स्पीकर अलग अलग होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, माइक तो सबका एक है। देखो, यहां एक स्पीकर वहां लगा है, एक स्पीकर यहां लगा है, एक स्पीकर यहां लगा है और एक यहां लगा है, चार और लगा दो तो कोई फर्क पड़ेगा क्या? पर एक बात ध्यान रखना, स्पीकर न्यारे न्यारे होने से माइक की आवाज जुदा नहीं होती। माइक सबका एक है, यानी सत्य सबका एक है, अच्छी बातें सबकी एक है। मैं आपको कैसे बताऊं, दुनिया भर में जीने लायक जो अच्छी बातें हैं ना, वो आराम से एक पोस्ट कार्ड पर लिखी जा सकती है। किस पर? जिसके लिए अब तक हजारों हजार शास्त्र लिखे गए हैं, मनुष्य की प्रज्ञा को जगाने के लिए, मनुष्य की अंतर्दृष्टि के द्वार को खोलने के लिए, मनुष्य की तीसरी आंख की शक्ति को प्रदान करने के लिए, मनुष्य के प्रज्ञा के द्वार को खोलने के लिए वेद, आगम, उपनिषद, पुराण और पिटक और निगम लिखे गए हैं। मैं आपको बता दूं, इन सारों का सार अगर लिखना हो, जिसमें हिंदू का सार, जैन का सार, सिखों का सार, सनातनियों का सार, बौद्धों का सार, मुसलमानों का सार, पारसियों का सार, सारे शास्त्रों का, सारे धर्मों का, सारे ग्रंथों का, अगर इन सब का निचोड़ कहीं लाकर खत्म करना हो, आपका एक पोस्ट कार्ड भरेगा नहीं। भले आज ही आप लिख लेना कि इन दुनिया के सारे धर्म इंसान को क्या बात बताते हैं, आपको लगेगा आधे पोस्ट कार्ड में सारी बातें समा गई। इतने से कागज के टुकड़े में दुनिया भर की सारी बातें समा जाती है, पर मनुष्य समझ नहीं पाता, इसलिए उसको समझाने के लिए विस्तार कर कर के कर कर के बात समझानी पड़ती है। अगर इंसान एक ही लाइन में समझ लेता, सत्यम वद, क्या सत्यम वद मतलब सत्य बोलो, इतना कहने मात्र से आदमी समझ ले तो मैं समझता हूं दुनिया में किसी शास्त्र की जरूरत नहीं है। अगर इतना कहने मात्र से व्यक्ति समझ ले कि संयम में जीवन जिए, अब मैं समझता हूं दुनिया के आधे शास्त्र इन दो बातों से भरे हुए हैं, सत्यम वद और संयम में जीवन जियो। आधे शास्त्र इन दो बातों से भरे हुए हैं। अगर इतना कहने से समझ जाते हम लोग कि परिग्रह ज्यादा इकट्ठा ना करें, अपरिग्रह बुद्धि रखें और जरूरत से ज्यादा धन अगर तुम्हारे पास है तो जरूरतमंद लोगों में बांटने का आनंद उठाएं। एक लाइन का धर्म है। मैं आपको कैसे बताऊं, कुल मिलाकर पांच सात लाइनों में पूरा धर्म पूरा हो जाएगा। नंबर एक, किसी की हिंसा मत करो, किसी का दिल मत दुखाओ, किसी को पीड़ा मत दो, किसी को तकलीफ मत दो। ये सारे विस्तार हो रहे हैं, पर एक लाइन क्या है? अहिंसा का पालन करो। चींटी को न मारना, इसका नाम भी अहिंसा है। किसी जानवर को हाथ से न मारना, बेंत से न मारना, डंडे से न मारना, इसका नाम भी अहिंसा है। किसी का दिल न दुखाना, इसका नाम भी अहिंसा है। कहीं गरीब लोगों के अस्पताल बनाकर खड़ा करना, वृद्धाश्रम बनाना, अनाथालय बनाना, ये सब अहिंसा के रूप है। अहिंसा एक शब्द है, उसके विस्तार अनेक है। कुल मिलाकर अगर हम छोटे स्वरूप में किसी भी दुनिया के धर्म, ध्यान, साधना, आराधना, अध्यात्म को समझना चाहें, छोटा मोटा मार्ग है। अहिंसा में जीवन जियो, सत्य में जीवन जियो, अचौर्य का जीवन में पालन करो, शील व्रत में अपने जीवन को जीने की कोशिश करो और जरूरत से ज्यादा धन का संग्रह मत करो। अगर ये छोटे छोटे पांच नियम भी इंसान जी ले तो धार्मिक होने के लिए, आध्यात्मिक होने के लिए, मुक्ति को प्राप्त करने के लिए, मन की शांति को प्राप्त करने के लिए, एक अच्छा निर्मल जीवन जीने के लिए इतनी बातें काफी है। अब बताओ, मैंने जो पांच बातें बोली, उठाओ तो पोस्ट कार्ड। अरे पोस्ट कार्ड क्या है, ये जो आपके पास लेटर पेड है ना, अब दो लाइन भी नहीं भरेगी, है ना। अहिंसा का पालन करो, नंबर दो सत्य बोलो, नंबर तीन चोरी मत करो। एक लाइन में तीनों बातें आगे आगे ना। अब अगली लाइन में फिर ले लो भाई, शील व्रत का पालन करो, औरों का सहयोग करो, और नंबर चार जरूरत से ज्यादा धन का संग्रह मत करो। मैंने जब ये बातें बोली दो लाइन में आगे ना। जीने लायक इतनी सी बातें होती है, जब आदमी नहीं समझ पाता है तो समझा समझा कर, समझा समझा कर, अलग अलग तरीके से, अलग अलग उदाहरण से, अलग अलग बातों से, अलग अलग रूप रूपाय से, केन येन केन प्रकारेण महापुरुषों का उद्देश्य रहा आदमी के भीतर उतारना। और एक बात ध्यान रखना, रोज आदमी को सत्संग जरूर करना चाहिए, रोज आदमी को परमात्मा की वाणी जरूर सुननी चाहिए, रोज आदमी को संतों के दिव्य वचन का आचमन जरूर करना चाहिए, क्योंकि इससे हृदय निर्मल होता है, इससे भाव विशुद्धि होती है, इससे अंतरात्मा पवित्र होती है, इससे हमारे विचार, हमारे अंतर्दृष्टि पवित्र और निर्मल होती है। आया था एक युवक हमारे पास भी इसी जिज्ञासा से कि गुरुदेव आप गांव-गांव जाकर, नगर-नगर जाकर प्रवचन देते हैं, सत्संग देते हैं, उपदेश देते हैं, लोग कोई सुधरते थोड़े ही हैं, लोग तो इस कान से सुनते हैं और उस कान से बोलो बोलो निकाल देते हैं। प्रायः सभी ऐसा ही करते हैं। हमें उस युवक की बात में दम तो लगा, हमें लगा यार बात तो उसकी सही है, लोग इधर से सुनते और उधर में निकाल देते हैं, पर पता नहीं दिल में क्या आया, हम जिस मकान में रुके हुए थे वहां पर चूना वूना सब काम किया हुआ था, एक लोहे की बाल्टी पड़ी थी, वो चूने से सड़ी हुई थी और चूने की मोटी मोटी परतें उस पर जमी हुई थी। पता नहीं मन में क्या आया, हमने कहा भैया एक काम करो ना, इस चूने की बाल्टी में एक बाल्टी पानी डाल दो। उसने एक बाल्टी पानी डाल दिया, पर आश्चर्य, पानी तो उसमें क्या टिका ही नहीं। <laughs> क्यों? क्योंकि चूने के खार से लोहे की बाल्टी में नीचे छेद हो गए थे। अब कल्पना करो, नीचे छेद है और ऊपर से आप भरते जा रहे हैं तो क्या होगा? कितना भी पानी डाल दो, कुएं के कुएं खाली कर दो, पर बाल्टी में पानी टिकने वाला नहीं है। वो कहावत है ना, ऊपर भरे नीचे झरे। क्या? ऊपर भरे और नीचे झरे, उसका गुरु गोरखनाथ क्या करे? तो उसकी जिंदगी में क्या होगा जो उस पर भरते जा रहे हैं और नीचे से खाली होता जा रहा है। तो उसने बाल्टी पानी डाला, मैंने कहा एक और डाल दे, उसने एक और डाला, मैंने कहा एक और डाल दे, एक और डाल, मैंने कहा एक और डाल दे, उसने एक और, मैंने कहा एक और डाल दे, उसने एक, मैंने कहा एक और डाल दे, और डालते डालते पच्चीस बाल्टी डाल दी। और युवक ने कहा महाराज बस हो गया, बस मैं अपने जा रहा हूं, मुझे प्रश्न का समाधान नहीं चाहिए, आप जानो आपकी प्रवचन, आप जानो आपके सुनने वाले लोग, लोग सुने न सुने उनके कर्म वो जाने, मैं कब तक पानी डालूंगा। हमने कहा देख भाई, जाओ भले ही, पर एक बात जरूर बता दो, ये जो लोहे की बाल्टी है ना, इस लोहे की बाल्टी में आप इतने इतने बाल्टी आपने पानी डाला, क्यों न टिका? कहा कैसे टिकेगा साहब, इसमें नीचे छेद है, टिक ही नहीं सकता, चूने के खार से छेद हो गया। हमने कहा एक बात बताओ, पानी तो सारा बह गया, एक बार बाल्टी को देखो, कुछ परिवर्तन आया है? अरे गुरुदेव गजब हुआ, ये बात तो माननी पड़ेगी, पानी तो बह गया पर बाल्टी बिल्कुल साफ हो गई, क्योंकि पानी के साथ बोलो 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 चूना भी बह गया। हमने कहा बस आज से जीवन का सिद्धांत समझ लेना। हमें भी पता है लोग इस कान से सुनते हैं उस कान से निकाल देते हैं, फिर भी हम रोज बोलते हैं, रोज रोज बोलते हैं, हर रोज बोलते हैं इस भावना के साथ, पानी तो बहेगा, इस कान से सुनकर आदमी उस कान से निकाल देगा, पर जैसे बाल्टी में चूना साफ हो गया, ऐसे आदमी के मन का मैल जरूर साफ हो जाता है। इसलिए हमें पवित्र महापुरुषों की पवित्र वाणी को जरूर सुनना चाहिए। कोई व्यक्ति कितना भी बड़ा ज्ञानी हो गया है, पर अगर वो सोचता है कि अब मुझे किसी से ज्ञान देने की जरूरत नहीं है, मैं आपको कैसे बताऊं, बड़े से बड़े महापुरुष को भी अपने खजाने को भरने के लिए ज्ञान की ऊर्जा को, ज्ञान की रश्मियों को, ज्ञान की चेतना को तो प्राप्त करना पड़ता ही है। विश्वास रखना आप बड़े से बड़े महापुरुषों को। और जिस व्यक्ति ने अपने द्वारा लेना बंद कर दिया, आखिर वो कब तक देता रहेगा, खजाना उसका खाली हो जाएगा। कोई आदमी कितना भी बड़ा हो जाए, धन को कमाने की उम्र है पर ज्ञान को पाने की उम्र नहीं है। नब्बे साल का वयोवृद्ध व्यक्ति भी ज्ञान को हासिल कर सकता है। ये जो हमारा दिमाग है ना, इसको हम तेजस्वी तभी तो बना पाएंगे जब हम रोज अच्छी पवित्र किताबों का स्वाध्याय करेंगे।
मैंने तो अपने जीवन की पूरी ताकत इन्हीं साहित्य और ज्ञान के वितरण में लगाई है। गांव गांव, घर घर में इस पवित्र किताबों को बांटने की कोशिश की है, ताकि हमें पता है हर आदमी मंदिर नहीं जा सकता, पर एक किताब मंदिर बनकर आपके घर में आती है और आपकी जिंदगी को मंदिर में बनाकर निर्मल बना देती है। हमारे देश के महान संविधान के निर्माता भाई श्री अंबेडकर साहब, वो दुनिया से जाने से पहले हम सब लोगों को एक बात कहकर गए थे कि अगर तुम्हारे पास एक रुपया हो, चूंकि जब उन्होंने ये बात कही थी उस समय देश में एक रुपये में दस रोटियां आती थी, ठीक है ना। तो उन्होंने कहा था अगर तुम्हारे पास एक रुपया हो तो आधे रुपये से यानी अठन्ने से तुम पांच रोटियां खरीदना और आधे रुपये से एक किताब जरूर खरीदना, क्योंकि रोटी से तुम्हारा पेट चलेगा पर अच्छी किताब तुम्हारे जीवन को आगे बढ़ाएगी। इसलिए हर व्यक्ति को रोज अपनी जिंदगी में स्वाध्याय के लिए अपने मन को, अपने तन मन प्राणों को जरूर अनुरक्त रखना चाहिए। मैंने कहा ध्यान के साधना के लिए तीन चरण मैंने आपको कहे। पहला है एकांत, दूसरा है मौन, तीसरा है ध्यान। आप हैं अपने कक्ष में, मैं आपसे अनुरोध करूंगा, अभी आपको कोई पूछे ना भैया कहां से आए हो, मैं तो खुद को पता करने आया हूं कि मैं कहां से आया हूं, तू मेरा क्या पता कर रहा है। हम ये पता करना नहीं आए हैं कि कौन कहां से आया है। सावधान, आना जाना बेकार चला जाएगा, हमारी मेहनत बेकार चली जाएगी। हम यहां पर यह पता करने आए ही नहीं कि कौन कहां से आया, हम ये पता करने आए कि मैं कहां से आया हूं। को अहम आसी, मैं कहां से आया हूं, मैं कौन हूं। अरे जब तक व्यक्ति को यही ज्ञान नहीं होगा कि मैं कौन हूं, तब तक वो न तो सत्य को जान सकता है, न सत्य को जान सकता है, न तत्व को जान सकता है, न आत्मा को जान सकता है, न परमात्मा को जान सकता है। जिसको यही पता नहीं है कि अहम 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 को हम, मैं कौन हूं। <laughs> जवाब देगा आपको अंदर से, मैं कांतिलाल हूं, मैं शांतिलाल हूं, मैं लता हूं, मैं मीरा हूं, मैं कविता हूं, मैं बबीता हूं, मैं ये हूं, मैं वो हूं। जब जब ये भीतर से जवाब आए तो भीतर से पूछना, अरे लता तू आज कहती है मैं लता हूं, लता हूं, लता हूं, सोच आज से अस्सी साल पहले तू कौन थी। शेखर तुम अपने आप से पूछ कि पचास साल पहले तो कौन था, तब भीतर से जवाब आएगा ये आरोपित नाम है, मेरी आत्मा का नाम नैनम छिंदंती शस्त्राणि नैनम दहति पावक, जिसे कोई जला नहीं सकता, जिसे कोई उड़ा नहीं सकता, काट नहीं सकता, मार नहीं सकता, तोड़ नहीं सकता, जिसका कोई विच्छेद नहीं कर सकता, वो सनातन सत्य जिस चेतना का नाम है, सो हम मैं वही हूं। है? जिसका नाम शेखर नहीं है, हजार हजार बार जिसका नाम शेखर हो जाए और हजार हजार बना उसका नाम ललित और चंद्र हो जाए कि अशोक हो जाए कि और कोई प्रकाश नाम हो जाए, पर सच्चाई ये है इन नामों के आरोपण से उसके सत्य में कोई फर्क नहीं पड़ता। आप तो यूं समझे ना कि जैसे जैसे कि आपके पास सोने की चूड़ी है, है बहनों, और थोड़ी पुरानी हो रही है, आपको लगता है कुछ नया बना लें, और आपने उसको कहा भैया एक काम करना, इससे मेरे दो अंगूठी बना दे।
क्या बना दे? दो अंगूठी बना दे। दो अंगूठियां बनकर आ गई। तीन साल के बाद लगे रहे अब अंगूठियां, सोने की अंगूठियां पहनने का जमाना गया, एक काम कर तो मेरी चार अंगूठियां गला के वापस पायल बना दे। लोग आजकल सोने की पायल पहन रहे हैं। देखो, चूड़ी गली क्या बनी? अंगूठी बनी। अंगूठी गली, क्या अभी भी कोई संभावना है पायल गलकर कुछ बन सकती है कि नहीं? है? कुछ बन सकती है। छह पायलों को गलाओ तो वापस वो है बाजूबंद बन सकता है, और आठ बाजूबंद को गलाओ तो वापस कमर का कंदोरा बन सकता है। पर मैं आपको बता दूं एक बात, चूड़ी बदली अंगूठी बनी, अंगूठी बदली पायल बनी, पायल बदली बाजूबंद बना, बाजूबंद बदला कमर का डोरा बना। इन सब के बदलने के बीच एक चीज शाश्वत बनी रही, उसी का नाम सोना था। ये जो सोना है इसी का नाम आत्मा है। ये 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 जो भीतर में सोना है ना हमारे, सोना सोना अभी भी चिरस्थायी है हमारे भीतर, हजार हजार बार पिघल गया पर सोना अपना मूल स्वरूप कभी खोता नहीं है, और अगर खाद मिला दो तो फिर वो सोना होता नहीं है। इसलिए ये जो संबोधि साधना है ना, ये आपको ये पहचान नहीं कराएगी मेरे भाई। अगर आप यहां से जाने के बाद भूल सकते हैं ना, तो ये चंद्रप्रभ जी महाराज का नाम, ललित प्रभ महाराज का नाम, ये नाम वाम भूल जाना। अगर आप याद रख सकते हैं तो खुद को याद रखना, मैं कौन हूं, मुझे बोध हुआ, हाँ मैं आत्मा हूं, मैं वही आत्मा सच्चिदानंद में हूं, जिसे शस्त्र काटे न अग्नि जलाए, गलाए न पानी न मृत्यु मिटाए। मैं वही आत्मा हूं जिसे मृत्यु मिटा नहीं सकती है, अग्नि जला नहीं सकती है, और मां की कोख जिसे पैदा कर नहीं सकती है। न उसका जन्म है न उसकी मृत्यु है। हजार हजार बार जन्मने के बाद भी जो जन्मती नहीं है, हजार हजार बार मरने के बाद भी जो मरती नहीं है, जो जन्म से भी परे है, जो मृत्यु से भी परे है, मैं वही सत्य सनातन आत्मा। चाहे गीता कहे, चाहे वेद कहे, चाहे आगम चाहे, चाहे पिटक कहे, सबने यह सिद्धांत तो कहा ही है, मैं सत्य सनातन आत्मा हूं। और ये जो अपन साधना के प्रयोग कर रहे हैं ना, अब ये समझना मत समझना कि ये सात दिन में सारा मामला निपट जाएगा। <laughs> सात दिन में सारा मामला निपट जाएगा, सात दिन में तो मामला शुरू होगा अभी। अच्छा एक बात बताओ, कई लोग तो ऐसे हैं जिनकी जिंदगी में साधना का संस्कार आए अभी तक चौबीस घंटे भी नहीं हुए, समझ रहे? कई लोग हैं जो पहली बार आए होंगे, अभी तो बीजारोपण भी नहीं हुआ, अभी तो जमीन को क्या जमीन को खोदा जा रहा है कि बीज डाला जा पाएगा कि नहीं जा पाएगा। अभी तो बीज की तो बात ही छोड़ो, अभी तो जमीन में वपन करने के लिए जमीन की तैयारी करनी पड़ेगी। बंजर भूमि में तो कभी बीज वपन नहीं होगा ना। तो पहले मन की दशाएं, चित्त की स्थितियां, हमारे पुराने संस्कार, हमारे वैर विरोध, हमारे कषाय की ग्रंथियां, अतीत में बने हुए हमारे संबंध, अतीत के हमारे अलग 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 तरह के संस्कारों के बीजारोपण भीतर में हुए हैं। इतना जंगली घास उखाड़ना पड़ेगा। बंजर भूमि को फिर से उपजाऊ भूमि बनानी पड़ेगी। और ये जो संबोधित साधना शिविर है, ये बीजारोपण तो बहुत दूर की बात है अभी तक हो बाबा। हाँ, आप ये समझना, बस हम तो फोन करोगे अपनी धर्मपत्नी को, मैं तो हो गया प्रभु हो गया हूं, बस अलमस्त, मैं तो भगवान हो गया हूं। वो कहेगी दिमाग <laughs> घिसक गया है। लगना पड़ता है, जगना पड़ता है, सजगता से लगना पड़ता है, गहराई से लगना पड़ता है। और इसीलिए ध्यान करने के लिए ये जो अपनी तैयारी हो रही है, पृष्ठभूमि तैयार हो रही है। हाँ, मानता हूं कई वो साधक हैं जिन्होंने जीवन में बीजारोपण करके अपने जीवन में फलाफलों को भी पाना शुरू कर दिया है, बहुत आगे के कदम हैं। देखो, पत्नियों के साथ जीने के संस्कार कितने सालों से है? हम्म हम्म, कौन बोला बीस साल? हाँ, आपके बीस साल से। भाई साहब आपके कितने? बीस पच्चीस साल से है। मैं कैसे बताऊं, हजारों सालों से है। कितने जन्मों में सोए और कितने जन्मों में रहे हो। मनुष्य की चित्त की विचित्र स्थिति होती है, कितनी कितनी बार इस धारा में बहने के बाद भी आदमी तृप्त और संतुष्ट नहीं होता है। यह अतृप्त चेतना ही मनुष्य की बार बार संसार को छोड़ती रहती है। पता है आपको, इतिहास में एक महान घटना घटित हुई जिसने पूरी मानवता को संसार की वासना के वातावरण से, दलदल से बाहर निकालकर मुक्ति की चेतना प्रदान की थी। और वो वो एक महान पात्र हुआ है भागवत की कथाओं में, और जिस महान पात्र का नाम है राजा ययाति। जबरदस्त पात्र हुआ ये। ये भागवत की जितनी कथाएं आती है ना, हो सकता है उसका जीवन बड़ा भोग विलासपूर्ण था, संसार की वासनाओं में आकंठ डूबा हुआ व्यक्तित्व था, पर किसी आदमी को जगना होना तो जगाने के लिए बार बार शास्त्र और महापुरुष नहीं आते हैं, जीवन में घटित होने वाली घटनाएं हमें जगाती रहती है, है ना? जीवन में घटित होने वाली घटनाओं से जो इंसान नहीं जगता उसे भगवान भी नहीं जगा सकता है। तो ययाति सौ साल के हो गए। ये भागवत की कथा की बड़ी प्यारी घटना है। इससे हमारी आध्यात्मिक चेतना मजबूत होती है। ऐसी घटनाओं को हम सुनेंगे ना तो जो हमारा मन बार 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 विषयों में, बार बार कामाशक्तियों में, बार बार वासना के दलदल में, बार बार संसार की धारा में बहता रहता है ना, ये मुक्ति के मार्ग पे आ जाएगा। अगर हम ये अंतर्दृष्टि भीतर में पालेंगे जो ययाति को मिली। <laughs> कहते हैं ययाति सौ साल का हुआ तो मौत आ गई, और मौत आ गई तो आते का चलो भाई चलो चलो भाई चलो चलो चलो। अरे बड़े बिस्तर पर आए आए करता सोया हो, पर फिर भी वो क्या चाहेगा, और जी लूं। अभी अगर सांप आएगा कमरे और वो यूं कहेगा, अरे तो तो खड़ा ही नहीं हो पा रहा था। जिंदगी जिजीविषा जो इंसान की होती है, क्या होती है? जितनी गहरी मनुष्य के भीतर जिजीविषा होती है, उतनी गहरी अगर मुमुक्षा के भाव पैदा हो जाए, मुक्ति उसके पास आती है।
जिजीविषा होती है व्यक्ति के भीतर, बचाना चाहता है, बचाना चाहता है, अस्पताल के खर्चे लगे, वो लगे, वो लगे, डॉक्टर साहब मुझे बचा लो, डॉक्टर साहब मुझे बचा लो, मेरा सारा धन मैं लगा दूंगा। वही जिजीविषा जो सिकंदर के भीतर में आई थी कि मुझे 24 घंटे की जिंदगी दे दो तो अपने बाहर जितना सोना दे दूंगा, मुझे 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 12 घंटे की जिंदगी दे दो, आधा साम्राज्य दे दूंगा, मुझे 6 घंटे की, 4 घंटे, 2 घंटा, 1 घंटे की जिंदगी दे दो, पूरे दुनिया का राजा साम्राज्य तुम्हें बना दूंगा। पर उस जिजीविषा ने सिकंदर के भीतर मुमुक्षा का यह भाव पैदा किया कि जिंदगी में किसी से भी जीवन को बचाया नहीं जा सकता, इसलिए जीवन ढले, सांझ ढले, उससे पहले अपने जीवन के एक एक पल का उपयोग कर लो। अब वो मौत आई तो गिड़गिड़ाया कौन? ये आती। <laughs> बस एक मौका और दे दो। ये ययाति की कहानी नहीं है, मैंने नाम गलत बोल दिया। भाई साहब आपका नाम क्या है? ये अशोक शर्मा की कहानी है। भाई साहब आपका नाम क्या है? हैं? ये हेमंत की भी कहानी है। और प्रभु जी गोरे भाई साहब आपका नाम क्या है? हैं? ये राजेंद्र की कहानी। मैंने नाम तो ययाति का फोकट में डाला ताकि किसी को बुरा ना लगे, बाकी कहानी हर घर घर की है, घट घट की कहानी है ये, हर घट घट की, हर अंतर हृदय की, हर मनुष्य की, हर मानवीय चेतना की ये कहानी है। ये मेरी कहानी है, ये आपकी कहानी है, ये मनुष्य के मन की कहानी है। तो ये अति सौ साल का हो गया, आ गई मौत, चलो। <laughs> ऐसे क्या करते यार, ऐसे क्या यूं यूं करने लगे वो तो, मतलब एक बार बस बस बस, मेरी इतनी राजरानियां हैं, इतना बड़ा ऐश्वर्य है, मैं अभी तो पूरा जी भी नहीं पाया। <laughs> एक मौका और दे दो। पर जनता को पता है पहले मौके में कुछ किया ही नहीं था, है ना? पर फिर भी वो कहते हैं एक मौका और दे दो, बस एक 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 मौका और दे दो। मृत्यु ने कहा ये आती, यूं भयभीत होने से तुम मृत्यु से बाहर नहीं निकल पाओगे। अगर तुम यूं ही डरते रहे, यूं ही वासना में गिरते रहे, यूं ही संसार की कामासक्ति में उलझते रहे, एक जन्म नहीं, एक बार ईमानदारी से अपने मन को टटोल लेना। आपको एक जन्म में पत्नी मिली, मन संतुष्ट हुआ। अगले जन्म में फिर पत्नी मिलेगी, मन संतुष्ट होगा। एक और ईमानदारी से जवाब दो, एक लाख बार भी आपको जन्म मिलता रहे, एक बार लाख भी आपको पत्नी मिलती रहे, फिर तो कहते ना बस भगवान। <laughs> ये मत समझना कि लखपति वो भाग रहा है, करोड़पति ज्यादा भाग रहा है। और ये मत समझना कि जो करोड़पति वो भाग रहा है, अरबपति उससे ज्यादा भाग रहा है। और ये मत समझना कि अरबपति भाग रहा है, खरबपति उससे ज्यादा भाग रहा है। और ये मत समझना खरबपति भाग रहा है, जो पत्नी का पति वो उससे भी ज्यादा भाग रहा है। भागम भाग सबकी मची है जिंदगी में। और वो ये आती, कौन ययाति कौन? हम्म, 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 आप सबके भीतर बैठा है, सबके भीतर एक ययाति बैठा है और उसी ययाति को जगा रहा हूं मैं। तो मौत ने कहा भाई इतना भी क्या गिड़गिड़ा रहा? नहीं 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 नहीं, नहीं, बस क्या एक मौका और दे दो। और इतनी सारी राजरानियां हैं, इतना बड़ा वैभव है, इतना बड़ा मेरा राजमहल है, इतना सारा, इतना सारा, इतना सारा मेरे में, मैंने कुछ भी नहीं किया है अभी तक, तो ऐसे क्या कर रहे हो? जिंदगी में पहली बार किसी के गिड़गिड़ाने पर मौत को दया आ गई। क्या आ गई? दया आ गई। बाकी दया आती नहीं है मौत को, है? काल को दया आती नहीं है, पर पहली बार पता नहीं कैसे आ गई। और मौत ने कहा ठीक है, तुम्हें एक जन्म और मिलेगा, सौ साल और मिलेंगे, पर मैं खाली हाथ तो नहीं जाऊंगा ना। क्या करना है? कोई इसके तेरे बदले में कोई मर जाए। <laughs> अब ये आती नहीं, इधर देखा उधर देखा, रानियों को देखा, सब <laughs> कोई इधर जाए कोई इधर जाए, देखते देखते पूरा सभागार खाली, केवल दो लोग बचे थे, एक मौत, एक और बचा था, वो ययाति का बीस एक साल का बेटा। सारे के सारे खिसक गए, सबके सब खिसक गए, ए टू जेड। <laughs> अभी आप भी खिसक जाओगे, अभी मेरे पास आएगी मौत और कहेगी ललित महाराज, और मैं कहूंगा भाई साहब <laughs> मुझे एक प्रवचन और देना है अभी तक <laughs> एक बार, और वो कहेंगे हाँ जी फटाफट, <laughs> कोई एक आ जाओ भाई फटाफट, कोई आ जाओ, वो इधर दिखा रहे वो, वो क्या मैं तो ये करके आता हूँ, वो क्या ये करके आता हूँ, वो क्या ये कर, वो क्या ये, ये हॉल खाली, सब सभा चट हो जाएंगे। मरे के पीछे मरा थोड़ी जाता है भाई। प्रणाम करो ययाति को नहीं, किसको? उससे ययाति के बीस साल के बेटे को आगे बढ़ता है। मौत, I am ready, मैं बोलो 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 बोलो, हम तैयार हैं, हम तैयार हैं, मैं रेडी हूं, बोल तू क्या चाहता है कि बस इसके बदले कोई मर, मैं तैयार हूं। मेरे पिता को, अगर मेरे पिता अतृप्त हैं, इनको तृप्त होने दे, अपने पिता के लिए मैं कुर्बानी देने को तैयार हूं। मौत घबराई, बीस साल का छोरा, न शादी की, न ब्याह किया, न ये किया, न वो किया, न अटरम किया, न खटरम किया, कुछ भी नहीं किया, और ये तैयार हो गया। अरे हाँ, मैं समझता हूं श्रवण कुमार का नाम तो हमने बहुत सुना ही ना, दूसरा श्रवण कुमार था जो पिता के लिए मरने को भी तैयार हो गया, मर गया। कामासक्त पिता रोक भी ना पाया कि बेटा मेरे तू मत मर। कामासक्त पिता संसार व्यक्ति को कामासक्त बनाता है और संबोधि साधना व्यक्ति को रामासक्त बनाती है, बस यही फर्क है। कामासक्त बना बनी तुलसिया बन जाता है और जब वही रामासक्त हो जाए तो गोस्वामी तुलसीदास बनकर महाचरितमानस रामचरितमानस का रचयिता बन जाता है। मनुष्य की दृष्टि ही तो सब कुछ बदलती है, सब कुछ करती है। दृष्टि सुधरी समझ लो पूरी सृष्टि सुधरी, और दृष्टि बिगड़ी समझ लो पूरी सृष्टि बिगड़ गई। ययाति का बेटा मरने को रेडी हो गया, मौत ले गई। ययाति बड़ा विमुग्ध हो गया, मतलब मैं सौ साल वापस यही सब, यही सब, यही सब, यही सब, अरे मजा आएगा। हजार हजार जन्मों तक भी व्यक्ति संसार को जी ले तब भी व्यक्ति संतुष्ट नहीं होता है। एक बार कल्पना कीजिए, अगर किसी व्यक्ति को, दुनिया में जितने लोग रहते हैं सबको एक एक सोने का हिमालय का पहाड़ बनाकर दे दिया है। किसका? सोने का। एक बार ईमानदारी से आंख बंद करके अपने आप को पूछो, क्या तब हमारा मन तृप्त हो जाएगा? Yes no, yes no. जब सोने का हिमालय जितना बड़ा पहाड़ मिलने से भी मन तृप्त होने वाला नहीं है, फिर ये पांच पांच सौ की गड्डियां कितने भी इकट्ठी कर लो, मन तृप्त होता थोड़ी ही है। अतृप्त है, अतृप्त है, अतृप्त है, अतृप्त है, अतृप्त है। इसी का नाम संसार है। आगे बढ़ो, बात यहीं खत्म हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं थी। दो सौ साल के बाद फिर आई कौन? वही मौत। <laughs> सबको हो रहा है, मैं सबको कर रहा हूं। <laughs> चलो उठो, निकलो, चलो चलो फटाफट। अरे वो फिर क्या कर रहे हो तुम, तो आ ही गए, पता ही नहीं लगा सौ साल कैसे बीत गए मुझे तो। संसार में जीने माने के लिए सौ साल में एक साल का परिणाम नहीं आता। साधना में जीने वाला व्यक्ति एक साल में हजार साल का परिणाम पा लेता है, बशर्ते साधना की उसके भीतर अंतर्दृष्टि हो। मेरे भाइयों बहनों, संक्षेप में अब इस बात को पूरी कर दूं। एक जन्म, दो जन्म, सौ साल, दो सौ साल, तीन सौ साल, चार सौ साल, पांच सौ साल, छह सौ साल, सात सौ साल, आठ सौ साल, मन की कहानी कह रहा हूं सबके, नौ सौ साल, एक हजार साल, नौ बार मौका मिल गया ययाति को जिंदगी पाने का, और आज राज खोलना हूं। नौ बार वही बेटा बार बार मरता रहा और वही ययाति के घर में पैदा होता रहा। क्या गजब की कहानी चल रही है। एक और बेटा अपने बाप के लिए मर रहा है और एक बार अपना बाप अपनी कामनाओं को पूरा करने का अपने बेटे को बलिदान कर रहा है। ये बहुत गहरी कामनाएं होती है व्यक्ति की, वो गहरी कामनाएं होती है, गहरी। इनका मकड़ जाल बड़ा जबरदस्त होता है इंसान के भीतर। तो हजार साल पूरे हुए, मौत आई। उसे पता था अब के तो दरवाजे पे खड़ा मिल जाएगा, धाप गया होगा बेचारा। क्या? कौन? बेटा नहीं, बाप। <laughs> बेटे का तो बेचारा रोल ही नहीं है, धाप कहां से, तो शुरू ही नहीं किया है संसार का खेल उसने। धापने के बारे तो अब बाप की थी, हजार साल जी गया यार, अब तो पूरा का पूरा क्या धाप गया होगा। शमशान पेट कभी भरता नहीं है, मनुष्य की कामनाएं कभी तृप्त होती नहीं है। लाखों लाशें जल गई, शमशान अभी भी खाली है। हजारों जन्म संसार में जी लिए, मन अभी भी अतृप्त है। इस बार दया मौत को बेटे पर आ गई। किस पर? बेटे पर आ गई। उसे लगा यार गलत हो रहा है ये, ये इसकी पुत्र की भक्ति का गलत नाजायज जायज फायदा उठाया जा रहा है और मैं इसमें निमित्त बन रहा हूं, गलत कर रहा हूं। पर वो अपनी जबान से बंधा हुआ था कि कोई तेरे पीछे मर जाए तो मैं जिंदगी और दे दूं। और खास बात देखो, हजार साल जी गया, ययाति, मौत आई और आते फिर वापस वही नाटक। <laughs> एक बार बस अंतिम, इस बार मौत ने उस बेटे से कहा, बेटा मना कर दे अपने बाप को, हो गया, बहुत हो गया, मैं तो इसके जबान से बंद गया इसलिए बार बार तो मैं मार रहा हूं, इसको जिंदगी दे रहा हूं, पर अब तू मना कर दे। अरे तूने देखा क्या है, तूने ये नहीं किया, वो नहीं किया, बीस साल का वह शादी नहीं की, ब्याह नहीं किया, धन नहीं देखा, राजपाट नहीं देखा, बार बार मर रहा है, मना कर दे अपने बाप को, नहीं मरूंगा ताकि मैं ले जा सकूं। उसने कहा नहीं मात, नहीं करूंगा, मना नहीं करूंगा। कहा तू पागल है? कहा पागल मैं नहीं, मेरा बाप है, मैं कहां पागल। और तब मौत को उस युवक ने जो प्रश्न पूछा, मैं समझता हूं किसी भी व्यक्ति को एक लाइन में सारे वेदों का, सारे शास्त्रों का, सारे आगमों का, सारे पिटकों का, सारे उपनिषदों का, सारे रामायणों का अगर सार पाना है, ये एक लाइन जिंदगी को जगाने के लिए काफी होती है। और तब उस किशोर ने, उस युवक ने मौत से पूछा, मौत एक बात बताओ, चलो तुम कहो तो मैं मान लेता हूं, मैं अपने बाप को मना कर देता हूं। अगर मेरे पिता को मैंने मना कर दिया, पिता मर जाएगा, तो मुझे कितनी जिंदगी मिलेगी? कि अस्सी साल और, यानी सौ साल कुल। कि एक बात बताओ, मैं सौ साल जी लूंगा, मेरी रानियां आ जाएगी, मेरे राजपाट हो जाएगा, मैं नगर का राजा बन जाऊंगा, क्या मैं संतुष्ट और तृप्त हो जाऊंगा सौ साल में? <laughs> मौत ने कहा पागल, तेरा बाप नहीं हुआ, तू कहां से होगा? दुनिया में कोई आज तक सौ साल जीकर संतुष्ट नहीं हुआ है।
वो युवक, वो ययाति का महान पुत्र मृत्यु के पास जाता है, उसको गले लगकर कहता है, हे मौत, जब संसार से अतृप्त ही जाना है, बोल लो मुंह से, जब संसार से अतृप्त ही जाना है, एक बार और बोल लो, जब संसार से अतृप्त ही जाना है, क्या फर्क पड़ता है, बीस में गए कि सौ साल में, कोई फर्क नहीं पड़ता है। चल चल मैं चलता हूं, मेरे बाप को अभी भी संसार जीने दे। ये ययाति मनुष्य के संसार की कहानी है और ययाति का बेटा मनुष्य की साधना की कहानी है। और जो व्यक्ति यह फर्क समझ लेता है वो साधना के मार्ग पर कदम बढ़ाता है। गुनगुने पानी कभी भाप नहीं बनते हैं। समझ गए? क्या समझे? गुनगुने पानी कभी भाप नहीं बनते हैं। पानी को भाप बनना है तो उबलना होता है। और, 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 और हमारे जिंदगी भर तक अब जो काम होते ना, गुनगुने काम होते रहे हैं। ठीक है ठीक है, थोड़ा थोड़ा कर लिया, थोड़ा थोड़ा कर लिया, थोड़ा थोड़ा कर लिया, थोड़ा थोड़ा कर लिया। आओ, संबोधि साधना पहला मार्ग हमें देती है एकांत का मार्ग, दूसरा मार्ग देती है मौन का मार्ग, तीसरा मार्ग देती है ध्यान का मार्ग, हाँ चौथा और जोड़ लो और वह है अंतर प्रसन्नता का मार्ग। अपना राम अपने में मस्त है, तो तो राम सुमर जग लड़वा दे, हाथी चलत है अपनी गति से, कुतर बुसतवा को बुसवा दे। चल रे तो तो राम सुमर जग लड़वा दे। ये दुनिया यूं ही चलती रहेगी, तेरे होने से कुछ फर्क नहीं पड़ता है, तेरे जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। तूने ही खंबे को पकड़ रखा है और कहता है खंबा मुझे नहीं छोड़ रहा है। यही अज्ञान है, इसी का नाम मिथ्यात्व है, इसी का नाम संसार है। ध्यान के लिए जो पहला चरण मनुष्य के लिए जरूरी है वह है जीवन के प्रत्येक कार्य को सजगता पूर्वक जीना। बोल लो मुंह से, किसके पूर्वक जीना? सजगता पूर्वक जीना। दस हजार साल भी पहले भी मनुष्य के लिए यही मार्ग था। मैं आपको बता दूं, सत्य सत्य होता है। समय के बदलने से, स्थान के बदलने से सत्य नहीं बदला करते हैं। पच्चीस साल पहले, पचास साल पहले, हजार साल पहले, दस हजार साल पहले। अच्छा बताओ, ये बादलों को पानी कौन देता है? समुद्र दे रहा है। कितने सालों से दे रहा है? दस एक साल तो हो गए होंगे, पंद्रह, नहीं नहीं, बीस पच्चीस साल होंगे। और कितने हुए? मेरे देखते देखते तो शुरू किया है देना उसने। कितने हुए? हजारों नहीं, लाखों नहीं। जब से सृष्टि बनी है और जब से मनुष्य को पानी की जरूरत पड़ी है, इस मनुष्य के पानी की प्यास को बुझाने का काम किसने किया है? सागर ने किया है। कैसे आपको बताऊं, करोड़ों वर्षों से वो पानी दे रहा है। ये सत्य सनातन है। आज मैं आपको एक बात पूछता हूं, सबने गप्पा मारा है। क्या मारा है? गप्पा मारा है कि सागर बादलों को पानी देता है। किसी ने देखा है क्या?
देखा है? देखा है? बादल पानी बरसाते हैं वो तो देखा है, पर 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 सागर जो बादलों को पानी देते हैं किसी ने देखा है क्या? नहीं देखा ना। मैं आपको यही बताता हूं, ईश्वर की जो हम पर अहेतु की कृपा होती है, शब्द याद रखना, क्या कहा मैंने? अहेतु की, बिना किसी कारण, बिना किसी स्वार्थ, बिना किसी मतलब, बिना किसी पर्पज, और जो अहेतु की कृपा हम पर होती है वो व्यक्ति को साधना और समाधि के द्वारा मिलती है। और जैसे सागर जो बादलों को पानी देते हैं वो किसी को नजर नहीं आता, ऐसे ही ईश्वर की दिव्य कृपा हमें कभी नजर नहीं आती है। पर सबने एक साथ बोला ना, बादलों को पानी सागर देता है। मैं आज आपको कहता हूं, हम पर सारी कृपा अहेतु की। मुझे बताओ तो सही, ये सागर का क्या स्वार्थ है बादलों को पानी देने में? कोई जीएसटी मिलता है, कोई टैक्स मिलता है, कोई इनकम मिलती है, उसको क्या आमदनी होती है, क्या स्वार्थ है? निस्वार्थ ईश्वर परमपिता परमेश्वर हमारे सदगुरु हमारे कृपावंत होकर जैसे बिना किसी स्वार्थ के सागर बादलों को पानी दे रहे हैं, वैसे बिना स्वार्थ अहेतु की कृपा हम पर बरसा कर अब तक अनंत अनंत जन्मों तक हमें साथ दे रहे हैं। साधना के लिए पहला चरण हम सभी लोग जोड़ लें अपने आप के लिए, और वो है कि मैं अपने जीवन को बहुत सजगतापूर्वक जीऊंगा। बहुत जरूरी है। भगवान श्री महावीर ने जंगल में जाकर क्या किया था? भगवान श्री बुद्ध ने, एक बात तो तय है यार कि जैसी आपकी सुंदर पत्नी है भगवान बुद्ध की, उससे तो है इतनी तो लगभग मान सकते हैं ना भाई। मैं आपको कैसे बताऊं, प्रभु की हम पर इतनी अहेतु की कृपा बरसती रही है जिसकी हद नहीं। भाग्य से ज्यादा और नसीब से ज्यादा हमें श्री प्रभु ने प्रदान किया है। पर मैं आज आपको बता दूं, वो राजवंश में पैदा हुए थे, क्षत्रिय कुंड ग्राम के राजा थे, पूरा वैशाली प्रांत उनके राज सिंहासन से जुड़ा हुआ था, पूरा जनपद उनसे जुड़ा हुआ था, और एक बड़े राजा के सुपुत्र थे। केवल महावीर नहीं, बुद्ध भी। और दोनों के तय है, आपके मकान से बड़ा मकान रहा होगा, आपके धन से ज्यादा धन रहा होगा, तो आज जाके लिख लेना आपकी पत्नी से ज्यादा सुंदर ही उनकी पत्नी रही होगी। पर एक बात तय मानकर चलना, उन्हें पता था इन सबको छोड़ छाड़ने के बाद भी, साधना ध्यान और मुक्ति के मार्ग में आने के बाद भी अगर व्यक्ति के भीतर बाहरी जिजीविषा, बाहरी आकांक्षाएं मनुष्य के अंतर्मन में पलती है, इसका मतलब अभी तक साधना का जिंदगी में श्री गणेश हुआ ही नहीं है। मैं भी शामिल हूं और आप भी शामिल हैं। अगर वही सब वही सब अंतर्दृष्टि में व्यक्ति के पल रही है, साधना का श्री गणेश होने के बाद व्यक्ति फक्कड़ फकीर अलमस्त मौला हो जाता है।
फिक्र का फाका करे, बोलो फिक्र का फाका करे, उसका नाम फकीर। क्या करे? फिक्र का फाका कर दे। कल क्या खाना है, क्या खिलाना है, क्या जीना है, कैसे जीना है, अगर हम ये चिंता करते रहेंगे तो फकीर कहां से बने? जिसकी चिंता वो करता है और जो चिंता से मुक्त होकर बाहर निकल पड़ता है वही फकीर हो जाता है। जिसकी फिक्र नहीं वो फकीर, जिसके क्या नहीं, फिक्र नहीं। अगर तुम अपनी कल की चिंता कर रहा है तो अभी तक फकीरी जिंदगी में नहीं आई। तो पहला निर्णय हमें अपने जीवन के लिए लेना पड़ेगा, मुझे भी और आपको भी अपने आप को मोटिवेट करना पड़ेगा कि मुझे अपने जीवन को, पहली बात तो समझ लो, जरूर इस साधना के मार्ग में कुछ तो आनंद है, कुछ तो खास है, कुछ तो अलग से हटकर है। महावीर और बुद्ध जैसे महापुरुष जो जन्म से ही परम ज्ञान को, महाज्ञान को साथ में लेकर आए थे, वे कोई इतने भी नादान नहीं थे कि किसी के बहकावे में आकर संसार को छोड़ छाड़ के निकल गए। उन्होंने पूरी प्रज्ञा, पूरा विवेक, पूरा होश, पूरी जागरूकता, पूर्ण सजगता, पूर्ण आत्म प्रज्ञा और अपनी संपूर्ण अंतर्दृष्टि को जगाने के बाद यह निर्णय लिया था, एक और मेरे पास राज वैभव है, एक और मेरे पास ये भविष्य, मेरा राज वंश में मुझे राजा बनना है और एक और मुझे फकीर बनना है। फकीरी का मजा क्या होता है वो, वो नहीं जानते जो संसार में रहते हैं। फकीरी का मजा वो जानते हैं जो फकीरी में जीते हैं। मन लागो मेरो यार फकीरी में, जो सुख पायो राम भजन में, वो सुख नाही अमीरी में। मन लागो मेरो यार फकीरी में। जो फकीरी का मजा है वो तो फकीरी ले सकता है, पर हम सामान्य इंसान हैं, हम पहला कदम अपने भीतर बढ़ा सकते हैं। मैं अपने प्रत्येक कार्य को पूर्ण सजगता पूर्वक, जागरूकता पूर्वक, विवेक पूर्वक करूंगा। जरूरी है। खाओ, पियो, उठो, बैठो, चलो, सो, जगो, सारे कार्य करो। पर ये सब के सब कार्य आपके साधना के चरण बन सकते हैं। ये सब के सब कार्य आपके मुक्ति के कारण बन सकते हैं। ये सब के सब कार्य आपके लिए निजानंद स्वरूप में स्थापित होने के निमित्त बन सकते हैं। काम केवल एक करना पड़ेगा, सजगता पूर्वक चलना पड़ेगा। देखो क्यों चाहिए सजगता। खाना खाते खाते गाल दांत के कट लगाए, किस किस के लगाए जिंदगी में? हाथ खड़ा करो। सबके लगा है। अच्छा क्यों लगा था बताओ? नहीं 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 नहीं, हम काम कुछ कर रहे थे, सोच कुछ रहे थे, तब ये कट लगता है।
काम क्या कर रहे थे? दांत को चला रहे थे। अगर दिमाग भी वहीं होता तो कट लगता। दिमाग कहीं और गया, दांत कहीं और चल रहे थे, कट आ गया। सजगता पूर्वक चलोगे, अंगूठा नहीं मुड़ेगा, ठोकर नहीं लगेगी, बैलेंस नहीं बिगड़ेगा, एक्सीडेंट नहीं होगा, आकस्मिक दुर्घटना नहीं होगी। सजगतापूर्वक काम करोगे, सब्जी में नमक ज्यादा कम नहीं होगा। अब मोबाइल पर बात ले ले कर रहे हो, हाँ हाँ नहीं नहीं मैं ठीक है आ रही हूँ, हाँ हाँ नहीं मैं परसों आऊँगी, आज तो नहीं आऊँगी। अब आपको पता ही नहीं है खीर में क्या डाला है और आपने सब्जी में क्या डाला है। लूण को डाल दिया आपने खीर में और शक्कर को डाल दिया सब्जी में, सत्यानाश कर दिया और बेचारे पति इतने डरे हुए कि बोल नहीं पाते हैं। इसलिए हम तो कहते हैं अगर खाना खाते पति अगर बोल देना थोड़ा अचार दो ना, तो समझ लो सबसे डरपोक पति है। बेचारा बोल भी नहीं पा रहे कि सब्जी काम की नहीं है, है ना। मांगते ना कई बार अचार, अब सब्जी घड़ी नहीं उतरी भाई अचार ले आओ। क्यों होगा ये सब अगर हम लापरवाही से सारे काम करेंगे तो? मेरी बात समझ रहे हो ना? इसलिए साधक के जीवन में पहली पूंजी और पहली कुंजी अगर चाहिए तो वो एकमात्र है, अपने जीवन को सजगता पूर्वक जियो। कहां कहां? नंबर एक, चलो निर्णय करो, पहली सजगता, सुबह जगो, सजगता पूर्वक जगो। नहीं, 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 भूतपूर्वक जगो। हो गई है भोर अब क्यों सो रही, कीमती है जिंदगी क्यों खो रहे। पूर्ण सजगता के साथ पहले अपनी आंख खोलो, इधर उधर नजर डालो। अभी तो आया भी है मालूम है, अगर आपको रात को दो बजे सर्दी के मौसम में ये की शंका हो गई है तो सीधे खड़े मत हो जाओ। पढ़ा होगा ना किसी ने अभी, हैं? हैं? हाँ, क्या आया है कि हो सकता है आपका खून अंदर सर्दी में जमा हो तो हड़प बैठे मत होइए, आपको हार्ट अटैक आ सकता है। पहले थोड़ा अपने आप को हिलाइए, इधर उधर देखिए, कुछ चिंतन कीजिए, मनन कीजिए, उसके बाद धीरे से बैठे होइए। और बैठे होने के बाद मैं कहूँगा अगर आप मंजन करने जा रहे हैं, आपको पता ही नहीं है रात को आपकी बहू ने चाय बनाई थी और आपके बेटे ने मीठी चाय पी थी और इसी बेसन में कप धोया था और वो रात को चींटी चींटियां आ गई उसमें चारों तरफ और वो चींटियां इतनी बारीक है नजर नहीं आ रही है और आपने पिश, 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 पिश। साधक दोष न हो, निर्दोष जीवन जीना है, पहले नजर डाल लो वहां कोई चींटी तो नहीं है। हाँ, बाथरूम में गए हैं ना, सीधा ये नहीं अरे, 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 नो, एक बार देख लो, वो जो मुखी है ना, है? रात को मेहमान आए थे, रसगुल्ले का रस बच गया था, धो करके उसको डाला गया था और वो उसी बाथरूम के मुखी पे रह गया। मध्यम रोशनी में आपको नजर नहीं आ रही है। जैन लोग सामायिक करते हैं ना तो हाथ में एक वो रखते हैं ना, देखा है आपने, हैं पूंजनी, चरवला, ये पता है क्यों रखते हैं? इसलिए रखी जाती है। ये केवल सामायिक के लिए नहीं है, किचन में भी होनी चाहिए। हमें केवल सामायिक तक का समझाया गया, मैं नया धर्म दे रहा हूं, इसको सामायिक में लो या ना लो, किचन में जरूर ले लेना। जब गैस का चूल्हा जलाओ ना, एक बार गैस के चूल्हे को यूं करके फिर लाइटर लगाना, धर्म कीजिए, धर्म। भगवान कहते हैं सजगता पूर्वक जीवन को जीना, ये जीवन का सबसे बड़ा धर्म है। सजगता पूर्वक किया गया कर्म, इसी का नाम है धर्म। तो <laughs> चावल सीधे मत डालिए पानी में, भिंडी को सीधे मत काटिए, काट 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 काट। सजगता। आटे को सीधा मत भिगोइए, जान लीजिए। हरी मिर्ची को सीधा मत काटिए, बीच में से काट लीजिए, कोई लट हो तो बाहर निकल। ये अहिंसा की सजगता है। केवल यूं बैठे रहोगे ओ, इतने मात्र से अगर बात बन जाती तो महावीर और बुद्ध जैसे लोगों को जंगलों की खाक नहीं छाननी पड़ती, अगर इतने मात्र से बात बन जाती। एक एक कदम, क्या कहा मैंने? एक एक कदम। आपको पता है भगवान महावीर ने संत बनने के बाद पांच महाप्रतिज्ञाएं ली थी। उनमें पहली प्रतिज्ञा थी मैं अवांछित स्थान पे नहीं ठहरूंगा। उसमें दूसरी प्रतिज्ञा थी जब तक परम ज्ञान प्राप्त नहीं कर लूंगा मैं हंड्रेड परसेंट मौन रखूंगा। उसमें तीसरी प्रतिज्ञा थी मैं गृहस्थ की जी हजूरी नहीं करूंगा। उसमें चौथी प्रतिज्ञा थी मैं करपात्र में भोजन करूंगा। उसमें पांचवी प्रतिज्ञा थी जब तक परम ज्ञान प्राप्त न हो जाए मैं अखंड मौन रखूंगा, मैं एकांत में रहूंगा, मैं गृहस्थ की जी हजूरी नहीं करूंगा, मैं अवांछित स्थान पे नहीं ठहरूंगा। और अंतिम था मैं अपने जीवन के प्रत्येक क्षण को सजगता पूर्वक जीऊंगा। संबोधि का मतलब क्या है? सम्यक बोध पूर्वक जीना। विपश्यना का मतलब क्या है? गहराई पूर्वक देखना। पश्य का मतलब क्या होता है? देखना। बोध का मतलब क्या होता है? समझना, गहराई से समझना, सम्यकता पूर्वक, विवेक पूर्वक, प्रज्ञा पूर्वक, पूर्णतया किसी चीज को समझ, इसी का नाम है संबोधि। जो संबोधि साधक है ना, मेरी गारंटी है उसके पांव में कभी ठोकर नहीं लग सकती, उसका नाक के नीचे गाल नहीं आ सकता, क्योंकि वो खाएगा भी सजगता पूर्वक। मैंने कहा आटा भी भिगो, ये भी भिगो, फुल्का भी बनाओ सजगता पूर्वक। आप खाना खाओ ना, आपके भोजन करने से लगना चाहिए आपने मुंह में कौड़ लिया है, धर्मपत्नी ने नमक डालना भूल गई है, और आप बहुत आनंद से मुस्कुराते हुए, मैं आपको बता नहीं सकता हूं, दो घंटे के ध्यान से ज्यादा परिणाम वो दो मिनट में आएगा जब आप बिना नमक की सब्जी को जायका लेते हुए खा रहे हैं, मुंह बिगाड़ के नहीं, किसके साथ? जायका लेते हुए खा रहे हैं। ये संबोधि साधना व्यक्ति को परिणाम देती है, हंड्रेड परसेंट देती है। पति ने तीखा बोला, हम्म, आप मन से आनंदित रहेंगे, ठीक है, कोई बात नहीं, बोल दिया बोल दिया, कह दिया, कह दिया। संबोधि साधक के भीतर गांठ नहीं बांधेगी। उसे पता है ऐसा करने से मेरा भव भवांतर बिगड़ जाएगा, उससे तो अभी तक सम्यक बोध नहीं है, पर मुझे तो संबोधि मिल गई है, और जब संबोधि मिल गई है तो संबोधि मुझे सिखावन देगी कि मैं अपने जीवन को सजगतापूर्वक जीऊं। थाली भी धो सजगतापूर्वक, उठो बैठो खाओ पियो। कैसे बताऊं, संबोधि साधना हमें जीवन का कितना महान मार्ग देती है कि अगर आप चाहते हैं कि आप खाएं भी, पिएं भी, बोलें भी, चलें भी, उठें भी, संसार में रहें भी, बेडरूम में सोएं भी, धंधा करें भी, व्यापार करें भी, दुनियादारी करें भी, सारे काम करें, पर पाप कर्म का बंधन न हो। एक शब्द याद रखना, संबोधि। सम्यक बोध पूर्वक आप हर काम को करना, सजगता के साथ हर काम को करना, सजगता का दीप अपने हाथ में जलाकर चलना, जिंदगी में कभी अंधेरा आ ही नहीं सकता। सजगता का दीप। जयम चरे जयम चिट्ठे जयम आसे जयम सई जयम भुंजंतो भासंतो पापम कमम न बंधई। सजगता से चलो, सजगता से बोलो, सजगता से जियो, सजगता से करो, तुम्हारे पाप कर्म का बंधन नहीं होगा। अच्छा एक बात बताओ, एक आदमी है जो सोचकर बोलता है, एक आदमी है जो बोलकर सोचता है, दोनों में ज्यादा टाइम किसको लगाना पड़ेगा? एक आदमी है जो सोचकर बोलता है, वो दस मिनट सोच लेगा। एक आदमी है जो बोलने के बाद सोचता है, उसको दस दिन तक सोचना पड़ेगा, मैंने क्यों बोला, मेरे बाप का क्या जाए, मैंने माथा क्यों लगाया, बूढ़े कर्म उसके मैंने मैंने क्यों किया, वो कितनी कितनी खोपड़ी लगाता रहेगा यार, मेरे बाप का क्या जाता था। काश तू मुंह खोलने से पहले दो मिनट अपने प्रज्ञा का, संबोधि का उपयोग कर लेता। क्या बोलना संबोधि सिखाती है, देखना संबोधि सिखाती है, संबोधि आंख मारना नहीं सिखाती है, संबोधि अंतर्दृष्टि खोलना सिखाती है, संबोधि दूसरों की बातें नहीं सुनाती, भीतर की आवाज सुनाती है, संबोधि बाहर का स्वाद नहीं चखाती, अंतर का स्वाद चखाती है, संबोधि दुनिया में नहीं भटकाती, भीतर में लेकर आती है। बाहर भटकते हुए कदमों को, बाहर भटकते हुए मन को, बाहर भटकते हुए अंतर्दृष्टि को भीतर की ओर मोड़ना, यही तो काम संबोधि करती है।
इसलिए संबोधि कोई शब्द नहीं है, कोई धाम वाम नहीं है कि ये धाम है इसलिए हमने इसका नाम संबोधि रखा है। संबोधि का मतलब है यहाँ आने वाला हर व्यक्ति, आप यहाँ से जब घर जाएंगे ना तो घर वालों को लगना चाहिए ये संबोधि में जाके आया है। कहाँ जाके आया? तो संबोधि की सुवास, संबोधि का सौंदर्य, संबोधि का आनंद, संबोधि की शैली अपने साथ लेकर आया है। ये एहसास तो होना ही चाहिए। और मेरे भाई, अगर ये एहसास घर वालों को नहीं करा तो मक्का किया, हज किया, बन के आया हाजी। बोल लो, मक्का किया, हज किया और बन के आया हाजी। और आजमगढ़ में जब से लौटा फिर पाजी का पाजी। आपकी पत्नी पता है पीछे क्या सोच रही है? ये तो सात दिन में मेरे पति जी पूरे सुधर के ही आएंगे, बिल्कुल अच्छे हो। वो तो प्रतीक्षा कर रही है कि अब तो मेरे पति देवता बनकर आएंगे। अब उन्हें क्या पता कि आप तो वैसे के वैसे ही हैं। और पता है वो क्या कहेगी? कई लोग तो धर्म के इसलिए मजाक उड़ाते हैं क्योंकि वो देखते हैं जिंदगी भर धर्म करते हैं पर सुधरते ही नहीं है ये तो। तो कहते हैं तुम्हें धर्म करने से क्या फायदा हुआ, संबोधन से क्या फायदा हुआ? अरे भाई तू तो तू तपस्या कर रहा है, गुस्सा तो वैसे ही कर रहा है, तो संबोधि जाकर आया और छोटी सी बात है अभी भी आग बबूला हो रहा है। हाँ, जब आप आए थे पत्नी ने एक शब्द कहा था, आप आग बबूले थे। जब आप जाएंगे पत्नी एक घंटे का एपिसोड चलाएगी, आप शांत रहेंगे, समझ लेना वो समझ जाएगी कि मेरे पति संबोधि में जाकर आए, संबोधि की सुवास लेकर आए हैं। तो आज मैं यही मंत्र देकर बात को पूरी कर रहा हूं, और वह है संबोधि हमें जीवन जीने का पहला मंत्र देती है। उसके बाद तो सारी चीजें अपने आप साकार हो जाएगी। अंतर्मन की प्रसन्नता, अंतर्मन की शांति, अंतर्मन का आनंद, ये सब तो व्यक्ति के भीतर अपने आप प्रकट होते लग जाएंगे। पर पहला शब्द हम अपने भीतर में जोड़ रहे हैं, अपने आप को बोधित कर रहे हैं, मैं सजगता पूर्वक जीऊंगा। आपको पता है क्या किस व्यक्ति ने कितनी लंबी साधना की है उसको पूछने की जरूरत नहीं, उसके चलते हुए कदमों से पता लग जाएगा कि यह साधक है, उसकी वाणी से पता लग जाएगा कि यह साधक है, उसकी आंखें, मतलब जैसे किसी कामासक्त व्यक्ति की आंखों में कामनाएं उभर कर आ जाती है, ऐसे ही संबोधि में उतरे व्यक्ति की आंखों में संबोधि का सौंदर्य उतर कर आ जाता है। उसकी आंखों से लगेगा इसकी आंखों में परमानंद स्थिति बनी हुई है, और नहीं तो आंखों में लगेगा जैसे खाने को तैयार। संबोधि स्थिति व्यक्ति करती है। संबोधि में व्यक्ति फिर हाथ पांव चलाएगा ना, <laughs> यूं नहीं करेगा, यूं नहीं करेगा, वो बिल्कुल शांति से। मक्खी भी उड़ाएगा तो यूं नहीं, <laughs> दो को लगी मक्खी मरी और मेरा माथा फूटा, कैसे उड़ाएगा?
भगवान बुद्ध मक्खी आकर बैठी थी, यूं झपट्टा मारा, मक्खी उड़ गई। पता नहीं तीन मिनट के बाद क्या अंतर्दृष्टि जगी, अपना हाथ लेकर गई धीरे धीरे। <laughs> सबको क्या आई? हंसी आई। भगवान आप भी क्या गजो, मक्खी कभी के चली गई है, तीन मिनट पहले आपने उड़ा दिया, क्या क्या कर रहे हो? कहा अब मैं सजगता का ध्यान कर रहा हूं, क्योंकि पहले मक्खी में लापरवाही से उड़ा गया, अब अगर मक्खी आए तो मुझे कैसे उड़ानी है ये मैं देख रहा हूं। मक्खी को भी सजगता पूर्वक जो व्यक्ति उड़ाना जानता है वही व्यक्ति अनंत आकाश की उड़ान भर सकता है। मैंने सहजता पूर्वक कुछ अच्छी बातें साधना से जुड़ी आपको अनुरोध की है।